हाय फ्रेंड्स, अगर आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
गोदी पत्रकारों को कमलेश की मां ने लगाई फटकार, कहा Modi Modi करना बंद करें, Modi भगवान नहीं है। हिंदू समाज पार्टी के अध्यक्ष कमलेश तिवारी की मां कुसुमा देवी ने एक बार फिर गोदी मीडिया के पत्रकारों को फटकार लगाई है। हत्या के मामले में भी अपने सवालों में पीएम Modi का नाम जपने वाले पत्रकारों से कमलेश की मां ने कहा है कि तुम लोग Modi Modi की रट क्यों लगाते हो, वह कोई भगवान नहीं है, हम उनसे संतुष्ट नहीं हैं। एनसीआरबी रिपोर्ट, एक साल में अट्ठाईस हजार लोगों की हत्या, योगी का राम राज्य बना अपराध में नंबर वन। आखिरकार राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो एनसीआरबी ने लंबे इंतजार के बाद अपने आंकड़े जारी कर दिए हैं। एनसीआरबी की रिपोर्ट ने उन सभी राज्यों की पोल खोल कर रख दी है जो अपने राज्य में अच्छी कानून व्यवस्था और राम राज्य की दुहाई दे रहे थे। इस रिपोर्ट के अनुसार BJP का योगी राज्य सबसे अव्वल है। हत्या, बलात्कार, दहेज हत्या और अपहरण जैसे अपराध मामलों में उत्तर प्रदेश नंबर वन है। कमलनाथ ने नौ महीनों में 40 प्रतिशत बेरोजगारी कम की, कांग्रेस बोली BJP झूठ में बिजी है और हम काम में। कमलनाथ सरकार के राज में बेरोजगारी कम हो गई है। सीएमआईई की रिपोर्ट के मुताबिक पिछले नौ महीनों में राज्य में बेरोजगारी 40 प्रतिशत कम हुई है। इस पर असम के कांग्रेस सांसद प्रद्युत ने ट्वीट कर लिखा, जहां भाजपा अपना झूठ प्रोपेगेंडा फैलाने में व्यस्त है, वहीं कांग्रेस अपने वादे पूरे करने में व्यस्त है। मुख्यमंत्री कमलनाथ ने इंदौर के ब्रिलियंट कन्वेंशन सेंटर में लोगों को संबोधित करते हुए कहा, रोजगार के मौके सिर्फ सरकारी नौकरी से नहीं बनते हैं, निवेश आने से रोजगार के साथ साथ आर्थिक गतिविधियां बढ़ती हैं। ऑस्ट्रेलिया में अखबारों ने सरकार के खिलाफ किया ब्लैकआउट और भारत में छाए रहे Modi, यही फर्क है। भारत में मीडिया की आजादी को लेकर अक्सर सरकार को दोषी ठहराया जाता है। कभी पत्रकारों को सवाल करने के लिए जेल में डाल दिया जाता है तो कभी मीडिया कंपनियों पर छापा पड़वाया जाता है। ठीक इसी तरह ऑस्ट्रेलिया में भी मीडिया की आजादी पर एक मिथ बन चुका है। फर्क बस इतना है कि ऑस्ट्रेलिया की मीडिया अपनी आजादी के लिए खुद आवाज उठा रही है। दरअसल ऑस्ट्रेलिया के सबसे बड़ी डेली अखबारों ने अपने पहले पन्ने को सेंसरशिप के विरोध में काला कर दिया है। उनका आरोप है कि सरकार अपने फैसलों से लगातार मीडिया की आजादी पर हमला कर रही है। सोशल मीडिया पर जिम रॉबर्ट्स ने लिखा, ऑस्ट्रेलिया के सभी बड़ी अखबार प्रेस प्रतिबंधों और गोपनीयता की संस्कृति के विरोध में पहले पन्ने को काला प्रकाशित कर रहे हैं। इस पर प्रतिक्रिया देते हुए सोशल मीडिया पर लक्ष्मण यादव ने लिखा, दो मुल्कों की अखबारें हैं ये। पहली तस्वीर में ऑस्ट्रेलिया की अखबार है जिन्होंने अपने यहाँ की सत्ता के प्रतिरोध में ब्लैक आउट किया है। दूसरी तरफ आर्यावर्ते जम्बूद्वीपे भारत खंडे की अखबार का आलम है। बाकी कहानी आप समझते हैं।
पच्चीस हजार होम गार्ड्स की नौकरी छिन गई, मगर मीडिया चुप है क्योंकि नौकरी नहीं हिंदू खतरे में है। रवीश कुमार। उत्तर प्रदेश की योगी सरकार अपने कर्मचारियों को दिवाली के मौके पर झटका देती नजर आ रही है। सर, सरकार ने दिवाली से ठीक पहले पच्चीस हजार होमगार्ड्स को बेरोजगार कर दिया है। योगी सरकार ने सोमवार को बजट का हवाला देकर पच्चीस हजार होमगार्ड्स की ड्यूटी खत्म कर दी है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पुलिस के बराबर वेतन किए जाने के बाद बजट का भार बढ़ गया है, उसे बैलेंस करने के लिए होमगार्ड्स की छांटी हुई है। इस संबंध में एडीजी पुलिस मुख्यालय वीपी जोगदंड ने आदेश जारी किया है। वहीं इस मामले पर अब एनडीटीवी के वरिष्ठ पत्रकार रवीश कुमार ने योगी सरकार और मीडिया पर जमकर हमला बोला है। जंगल राज, कमलेश तिवारी के बाद अब वाराणसी में पूर्व डीआईजी के बेटे की गोली मारकर हत्या। उत्तर प्रदेश की योगी सरकार में लगातार हो रही हत्याओं के सिलसिले रुकने का नाम ही नहीं ले रहे हैं। राजधानी लखनऊ में कमलेश तिवारी का मामला अभी सुलझा भी नहीं था कि हत्या का ताजा मामला प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi के संसदीय क्षेत्र वाराणसी जिले में पांडेयपुर इलाके में प्रॉपर्टी डीलर बलवंत सिंह की गोली मारकर हत्या कर दी गई है। पिछले दिनों वाराणसी में ही दंपति के घर में घुसकर गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। कमलेश हो या सुबोध, यह अहंकारी बाबा खुद पीड़ित परिवार से मिलने नहीं जाता, अपने राजमहल में बुलाता है। कल दिन भर मीडिया में चला कि योगी आदित्यनाथ कमलेश तिवारी के परिवार से मिले और मिलकर उन्हें आश्वासन दिया कि जल्द से जल्द न्याय मिलेगा। लेकिन कमलेश तिवारी की मां का कहना है कि उन्हें सीएम योगी से मिलने के लिए जबरदस्ती लाया गया। अब कमलेश तिवारी की मां के इस बयान पर आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंह ने योगी सरकार पर हमला बोला है। उन्होंने ट्वीट कर लिखा, गौरव तिवारी की हत्या लखनऊ में हुई, परिवार राजमहल में आओ। इंस्पेक्टर सुबोध की हत्या हुई, परिवार राजमहल में आओ। कमलेश तिवारी की हत्या हुई, परिवार राजमहल में आओ। यह योगी बाबा कितना अहंकारी है कि पीड़ित परिवार से मिलने नहीं जाता, अपने राजमहल में बुलाता है। कमलेश की मां बोली, योगी ने पुलिस भेजकर जबरदस्ती बुलाया, सीएम के हाव भाव ठीक नहीं लग रहे। कमलेश तिवारी हत्याकांड मामले में भले ही योगी सरकार तेजी से कार्रवाई करने का दिखावा कर रही हो, भले ही मीडिया इसे बहाने हिंदू और मुस्लिम को तोड़ने की कोशिश कर रहा हो, लेकिन वास्तविक मुद्दे और असल पीड़ितों की बातें दूर दूर तक दिखाई नहीं दे रही हैं। कल दिन भर मीडिया में चला कि योगी आदित्यनाथ कमलेश तिवारी के परिवार से मिले और मिलकर उन्हें आश्वासन दिया कि जल्द से जल्द न्याय मिलेगा, लेकिन कमलेश तिवारी की मां का कहना है कि उन्हें सीएम योगी से मिलने के लिए जबरदस्ती लाया गया था। साथ ही कमलेश तिवारी की मां ने कहा कि वह योगी आदित्यनाथ से मिलकर संतुष्ट नहीं है और उन्हें योगी के हाव भाव ठीक नहीं लगे।
जस्टिस गोगोई और आरोप लगाने वाली महिला दोनों को मिली क्लीन चिट। ये कैसा फैसला, गलत कौन है? सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश रंजन गोगोई पर यौन उत्पीड़न का आरोप लगाने वाली महिला को बड़ी राहत दी गई है। महिला को गोगोई को बदनाम करने के मामले में क्लीन चिट मिल गई है। वहीं गोगोई को यौन उत्पीड़न के मामले में भी क्लीन चिट दे दी गई है, जिसके बाद महिला ने कहा कि उनकी न्याय पाने की उम्मीद खत्म हो गई है। इस पर प्रतिक्रिया देते हुए गिरीश मालवीय लिखते हैं, कुछ महीने पहले जब चीफ जस्टिस रंजन गोगोई पर यौन शोषण के आरोप सामने आए थे तो लगभग पूरा मीडिया और सोशल मीडिया भी यही मानकर इस घटना का विश्लेषण कर रहा था कि जस्टिस रंजन गोगोई को उक्त महिला फंसा रही है, यह कोई साजिश रच रहा है जिसमें वह महिला सबसे बड़ा मोहरा है। लेकिन आज सच्चाई सामने आ गई है। अब सवाल उठता है कि एक साथ दोनों लोग निर्दोष कैसे हो सकते हैं? क्या महिला को क्लीन चिट देने का यह मतलब नहीं है कि वह कोई साजिश नहीं कर रही थी? क्या इसका यह मतलब नहीं है कि उसके लगाए गए आरोप सही थे? अब तो कमलेश की मां ने भी कह दिया, अखिलेश आजम ने सुरक्षा दी, योगी ने मरवा दिया। अखिलेश यादव। कमलेश तिवारी मामले को योगी सरकार और प्रशासन आईएसआईएस से जोड़ रहा है, मगर कमलेश तिवारी की मां सहित उसके बेटे भतीजे सीधे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, उनकी सरकार और भाजपा BJP को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। इस मामले पर पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने सरकार पर तीखा हमला करते हुए कहा, लखनऊ में एक हिंदू महासभा के नेता की हत्या कर दी गई, ऐसी और कितनी घटनाएं होंगी। अखिलेश ने कहा कि मृतक की मां कह रही हैं, समाजवादी सरकार में सुरक्षा मिली थी, आजम खान के जमाने में हमें गनर मिले थे, लेकिन इस योगी सरकार ने हमें सुरक्षा नहीं दी और उसी का परिणाम है कि हमारे बेटे की हत्या हो गई। कमलेश की मां बोली, अखिलेश सरकार में सुरक्षित था मेरा बेटा, योगी सरकार में मार दिया गया। एक तरफ कमलेश तिवारी की हत्या को योगी सरकार और पूरा प्रशासन आईएसआईएस से तार जोड़ने में लगा हुआ है, लेकिन कमलेश के परिवार वाले एक सुर में बीजेपी नेता पर हत्या का आरोप लगाते हुए योगी सरकार को कटघरे में खड़ा कर रहे हैं। इसी कड़ी में कमलेश तिवारी की मां कुसुम तिवारी ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और भाजपा सरकार के बारे में कहा है कि हिंदू की सरकार में मेरे बेटे को मार डाले योगी, तुम्हारी योगी आदित्यनाथ सरकार में कोई मारकर चला गया, जबकि सपा की अखिलेश यादव सरकार में कोई कमलेश का बाल भी बांका नहीं कर पाया था। एबीपी एंकर से कमलेश की मां ने कहा, हिंदू मुस्लिम करना बंद करें, हिम्मत है तो सरकार से सवाल करें। कमलेश तिवारी हत्याकांड को सांप्रदायिक रंग देने में जुटी गोदी मीडिया को कमलेश की मां ने जोरदार लताड़ लगाई है। उन्होंने एबीपी न्यूज के एंकर से कहा कि आप हिंदू मुस्लिम करना बंद करें और हिम्मत है तो सरकार से सवाल करें जो इस हत्या के लिए जिम्मेदार है। कमलेश की मां ने आगे कहा, हमने नहीं, आपने हिंदू मुस्लिम शब्द को उठाया, आप किसको गुमराह कर रहे हो? हमने तो हिंदू मुस्लिम की बात नहीं की और आप कह रहे हो कि हम हिंदू मुस्लिम करके दंगा भड़काना चाहते हैं। किसको बेवकूफ बना रहे हो? कमलेश तिवारी की हत्या को हिंदू मुस्लिम का जामा पहनाने वाले इस मां को भी पागल करार देंगे। कमलेश तिवारी की हत्या को हिंदू मुसलमान का जामा पहनाने वाले इस मां को भी पागल करार देंगे कांग्रेस। कमलेश तिवारी हत्याकांड का तार भले ही यूपी पुलिस उनके 2015 के भड़काऊ बयान से जोड़ रही हो, लेकिन कमलेश की मां ने सीधे तौर पर बीजेपी नेता शिव कुमार गुप्ता को हत्या का मुख्य आरोपी बता दिया है। कमलेश तिवारी की मां का कहना है कि कमलेश के विरोध के बावजूद छल के साथ भू माफिया शिव कुमार गुप्ता मंदिर का अध्यक्ष बन गया। तब से रंजिश चल रही थी और अब उसने मेरे बेटे की हत्या कर दी है। अब इस बात पर ऑल इंडिया महिला कांग्रेस ने योगी सरकार पर निशाना साधा है। उन्होंने लिखा है कि शायद वह लोग अब एक मां को भी पागल करार देंगे। पुलिस के बयान को कमलेश के परिवार ने नकारा। भतीजे ने कहा, बीजेपी नेता ने दी थी मारने की धमकी। कमलेश तिवारी हत्याकांड में यूपी पुलिस के नेटवर्क को कमलेश के परिजनों ने पूरी तरह से खारिज कर दिया है। यूपी पुलिस यूपी पुलिस जहां हत्या का कनेक्शन कमलेश के 2015 के बयान से जोड़ने लगी है, वहीं कमलेश के परिजन हत्या की वजह जमीनी विवाद बता रहे हैं, जो कमलेश और बीजेपी नेता शिव कुमार गुप्ता के बीच चल रहा था। अब कमलेश तिवारी के भतीजे ने दावा किया है कि कमलेश की जान शिव कुमार गुप्ता ने जमीनी विवाद के चलते ली है। उन्होंने एबीपी न्यूज से बात करते हुए कहा कि बीजेपी नेता शिव कुमार गुप्ता से मंदिर की जमीन को लेकर विवाद चल रहा था। दस दिन पहले उन्होंने कमलेश को जान से मारने की धमकी दी थी। जिस बीजेपी नेता पर कमलेश की मां ने लगाया हत्या का आरोप, उसे पहले भी बचाती रही योगी सरकार। कमलेश तिवारी हत्याकांड का तार भले ही यूपी पुलिस उनके 2015 के भड़काऊ बयान से जोड़ रही हो, लेकिन कमलेश की मां ने सीधे तौर पर बीजेपी नेता शिव कुमार गुप्ता को हत्या का मुख्य आरोपी बता दिया है। लेकिन इसके बावजूद पुलिस ने अभी तक शिव कुमार गुप्ता के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की है, जिसको लेकर अब सवाल उठ रहे हैं। इससे पहले 28 सितंबर को कमलेश तिवारी ने यूपी पुलिस पर सवाल खड़े करते हुए ट्विटर के जरिए कहा था, निर्दोष को गोली से उड़ाने वाली पुलिस आज तक भू माफिया भाजपा नेता शिव कुमार गुप्ता को आखिर क्यों गिरफ्तार नहीं कर रही है, जिसके ऊपर लखनऊ सीतापुर में 45 केस हैं। अधिकतर फर्जीवाड़ा पर जमीन हड़पने के दर्ज, जल्दी एक और जमीन हड़पने का केस होगा।
माइंड द न्यूज़ रूम की report. Thank you for watching our video. अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।